आज फिर से हमारे पास एक पार्सल आ चुका है। इसके अंदर काफ़ी काम की सामान है, मतलब जो हम डेली प्रोजेक्ट के अंदर यूज करते हैं उसी तरीके के कुछ सामान है। सामान मतलब इसके अंदर टूल है और ये जो है ये Ara Market की तरफ से आया है। तो अब देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। मुझे तो पता है भाई, मैंने ऑर्डर किया था तो मुझे तो पता ही होगा, लेकिन मैं अगर आपको पहले ही बता दूंगा कि इसके अंदर क्या है तो थोड़ा सस्पेंस नहीं रहेगा। तो इसलिए मैं इसकी थोड़ा सी अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखा दूंगा कि इसके अंदर क्या है। मतलब वो ना भाई, बताने से अच्छा तो दिखाना ही है। तो चलो इस तरीके से जो दो सामान है इसके अंदर, एक जो है वो टूल्स तो इस नीचे वाले साइड में है जो कि काफ़ी ज़्यादा काम आता है। वो क्या है आप गेस करो और कमेंट में मुझे बताओ। तब तक मैं जो ऊपर वाला टूल है उसको निकालता हूँ। तो देखो यार गाइज, आप इसका एंजॉय लो। और ये क्या चीज़ है यार, तो ये तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो वीडियो में बने रहो यार। ये जो है ये एक इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर है जो कि मतलब हाथ से यार स्क्रू खोलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। और इसके अंदर 28 बीट है जो कि अलग-अलग टाइप के यहाँ पर नंबर लिखे हुए हैं। और इसके साइड से जो दिखाया हुआ है कि इससे हम क्या-क्या चीज़ें खोल सकते हैं। ये ड्रोन हो गया, प्रिंटर हो गया, लैपटॉप हो गया, गेमिंग और काफ़ी सारी चीज़ें। मतलब जहाँ पे भी स्क्रू लगे हुए हैं वहाँ पे आप रिपेयरिंग के लिए या फिर कहीं भी डेली यूज़ में तो यार हमारे स्क्रू ड्राइवर काफ़ी काम आता है। और इसके अंदर ये फीचर जो है वो लिखे हुए हैं कि इसके अंदर एलईडी है, ये रिचार्जेबल है, इसमें बैटरी है, सब कुछ है यार। तो ऐसे तो मैं आपको नहीं बताने वाला। तो चलो यहाँ पे हम इसको खोल लेते और सीधा इसके अंदर के जो पार्ट्स है उन्हीं को देख लेते हैं कि मतलब क्या-क्या मिला है हमको इसके साथ में। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आपने अभी तक जो है नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर ही यूज़ किया होगा, लेकिन आज मैं आपको जो है इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर यूज़ करके दिखाता हूँ। तो ये मैंने भी पहली बार ऑर्डर किया है और मेरा भी मैं जो रियल एक्सपीरियंस है वही आपको बताने वाला हूँ कि इसके साथ क्या है। तो इसके अंदर हमें पहले तो एक इस तरीके का मैनुअल मिलता है जिसके अंदर यार काफ़ी काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं और इस साइड से भी लिखे दिखाए हुए हैं। लेकिन यार कभी हम इसकी तो ज़रूरत नहीं पड़ती, मतलब अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ो, लेकिन मैं तो नहीं पढ़ने वाला यार। और अब यहाँ पे मैं आपको सीधा ही इसको समझा देता हूँ। पहले इस बॉक्स के अंदर देखते हैं कि क्या है। मुझे लगता है शायद यार इसके अंदर चार्जिंग केबल होना चाहिए, तो चलो उसको भी खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। हाँ यार गाइज, इसके अंदर चार्जिंग केबल है। और ये, ये क्या टूल है यार मुझे भी नहीं पता, आप कमेंट करके बता देना। और ये है इसका चार्जिंग केबल, मतलब इस ये रिचार्जेबल है तो ये यही से चार्ज होगा। तो ये जो केबल है उसकी क्वालिटी तो काफ़ी बढ़िया है यार। तो चलो इसको भी फिलहाल रखते हैं साइड में। और ये क्या चीज़ है यार, ये जो है ये मैग्नेटाइज़र और डीमैग्नेटाइज़र है। हाँ इसके ऊपर लिखा हुआ है, आपने इसको पहले भी देखा होगा कहीं ना कहीं पे। तो यहाँ से डीमैग्नेटाइज और नीचे से मैग्नेटाइज होता है। तो इस तरीके का ये आता है। और ये इसके सारे बीट है, ये 28 बीट है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, इस तरीके से ये 28 डिफरेंट डिफरेंट तरीके के बीट्स हमें मिल जाते हैं। मतलब हम लगभग सारे प्रकार के सारे टाइप के जो स्क्रूज है उनको इससे खोल सकते हैं। तो देखो ये है हमारा मेन इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर।
दिखने में तो यार काफ़ी बढ़िया है। ये इसका अप डाउन जो बटन है तो एक जो देखो इसके ऊपर लिखा हुआ है और यहाँ पे जो है कुछ चार्जिंग की जगह दे रखी है। जो हमारी केबल है वो यहाँ पे लगती है और ये रिचार्ज होता है। और आप इसको देख लो यार, इसको पहले तो हम चार्ज करते हैं फिर इसको यूज करके देखेंगे। तो ये जो केबल है इसको खोल लेते, केबल की लंबाई भी काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी बढ़िया केबल है। तो उसको मैंने चार्जर के साथ लगा के यहाँ पे बोर्ड में लगा दिया है और यहाँ पे इस सॉकेट में। तो यहाँ पे जो एलईडी इंडिकेटर है वो जल रहा है, मतलब हमारा जो स्क्रू ड्राइवर है वो अभी चार्ज हो रहा है। तो चलो इसको मैं निकाल लेता हूँ क्योंकि ये अभी आपको टेस्टिंग दिखा देता हूँ, फिर बाद में मैं इसको फुल चार्ज कर लूँगा। तो देखो इसके अंदर तीन स्विच मिलते हैं। तो पहला ये जो स्विच है इसको दबाते ही यहाँ पे पावरफुल एलईडी ग्लो हो जाती है। मतलब हम भाई अब तो अंधेरे में भी स्क्रू खोल सकते हैं। काफ़ी जो स्क्रू होते हैं वो अंधेरे में होते हैं। और इस स्क्रू से एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज इस तरीके से ये दो बटन काम देते। मतलब हमारा स्क्रू एक साइड में टाइट होगा और एक साइड में ढीला होगा। तो चलो सीधा प्रैक्टिकल देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्लू गन ले ली है और अब देखते हैं कि इनका जो कौन सा वाला बीट है वो यहाँ पे इसके अंदर लगता है, मतलब इसके स्क्रू के साथ मैच होता है। तो इस तरीके से अगर आप इन बीट को बाहर निकालते हो तो यहाँ पे इनके नंबर भी लिखे हुए हैं और एक किस टाइप के वो भी दिखाया हुआ है। तो इसमें का तो कोई नहीं बैठने वाला, क्योंकि हमें जो प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर आता है, बीट आता है, उसका यूज करना है। तो ये इसके अंदर भी कोई नहीं है। तो चलो और देख लेते हैं। तो ये जो ये भी उसी तरीके है और ये लास्ट वाले इनमें तो शायद होगा ही। तो देखो ये है यहाँ पे जो प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर है, यही हमारी जो ग्लू गन है उसके स्क्रू खोलेगा। मतलब ज़्यादा जो भी प्लस वाले स्क्रू होते हैं उनमें यही लगता है। और इसको लगाना काफ़ी आसान है, बस इस तरीके से रख देना है और ये मैग्नेटिक है जिससे कि ये चिपक जाता है। देखो इस साइड में टाइट होगा और इस साइड में ढीला होगा, मतलब खुलेगा। तो चलो सीधा प्रैक्टिकली हम इससे खोल के ही देखते हैं। तो इस स्विच से हम इसको खोलेंगे और इस स्विच से फिर से टाइट करेंगे। तो इस स्विच का हमें फ़िलहाल यूज़ करना है खोलने के लिए। तो बस इस तरीके से रखना है और स्विच को दबाना है। जो स्क्रू है वो अपने आप खुल जाएगा। मतलब अभी यार स्क्रू खोलना कभी भी बोरिंग नहीं होगा, इससे स्क्रू खोलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और इसका साउंड भी सुनो आप। तो देखो गाइज, मतलब यार ये स्क्रू को खोलना है और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो अब मैं आपको इसका यूज करके दिखाता हूँ। तो देखो अब हमने इसको मैग्नेटाइज कर दिया है, मतलब ये जो स्क्रू है इसको इस तरीके से चिपका सकते हैं हम इससे। काफ़ी सारी बार हम चाहते हैं कि जो स्क्रू है वो इसके साथ चिपक जाए जिससे कि लगाने में आसानी हो। तो इस तरीके से हम इसको मैग्नेटाइज करके चिपका सकते हैं और इस स्विच से फिर से लगा सकते हैं। तो देखो अब यहाँ पे हम इसको डीमैग्नेटाइज कर देते हैं जिससे कि स्क्रू इसके साथ चिपकना नहीं चाहिए। तो इसको अब मैंने इस तरीके से यहाँ पे करके डी मैग्नेटाइज कर दिया है। अब इसके साथ स्क्रू नहीं चिपकेगा, आप कितनी भी कोशिश कर लो। तो देखो इसको फिर से कस देते तो देखो काफ़ी अच्छे से जो स्क्रू है वो भी इससे लग जा रहे हैं। मतलब हम इससे स्क्रू को खोल भी सकते और लगा भी सकते और अंधेरे में भी स्क्रू को जो है खोल के लगा सकते आप इसका जो टॉर्च है उसको जला के। तो गाइस जो स्क्रू ड्राइवर है वो तो काफ़ी बढ़िया रहा। तो अब यहाँ पे देखो इस तरीके से, तो अब इसकी जो बीट है वो अगर हमें चेंज करनी है या निकाल के रख देनी है तो बस आपको इस तरीके से इसकी जो बीट है उसको खींचना है, ये निकल जाती है। और लगाने के लिए सिंपली ऐसे रख देना है क्योंकि ये मैग्नेटिक है, काफ़ी अच्छे से चिपक जाती है और काफ़ी बढ़िया से बैठ जाती है। तो ये पूरे स्क्रू है और ये जो पूरा का पूरा जो है अगर स्क्रू ड्राइवर आपको खरीदना है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये मैंने Ara Market की शॉप की साइट से ख़रीदा है, काफ़ी बढ़िया सामान वहाँ पे आपको मिल जाता है और इसके साथ साथ और भी काफ़ी सामान है। तो चलो यार अब जो नीचे वाला बॉक्स है उसको खोल लेते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ है। ये तो हम सभी डेली यूज करते होंगे, मुझे लगता है कि आपने गेस करके इसको कमेंट में बता दिया होगा। अगर अभी तक गेस नहीं कर पाए हैं तो चलो कोई बात नहीं, अभी देखो और इसको जल्दी से जल्दी इसका नाम जो है कमेंट में बताओ। तो अब देखो और कमेंट में बताओ क्या है ये। तो यार गाइज ये है एक Soldering Iron और ये कोई ऐसा वैसा Soldering Iron नहीं है। ये जो Soldering Iron है ये डिजिटल कंट्रोल्ड Soldering Iron है। मैं मतलब आपको सब कुछ दिखाता हूँ, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है जो कि आप पढ़ सकते हो और यहाँ पे इसके डिफरेंट डिफरेंट वेटेज के मॉडल्स आते हैं। तो ये मेरे पास जो है ये सिक्सटी वेट का है, मतलब काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और यहाँ पे कुछ चाइनीज़ में या फिर किसी और लैंग्वेज में लिखा हुआ है, तो भाई ये तो मेरे से नहीं पढ़ा जाने वाला। आप अगर पढ़ सकते हो तो पढ़ लो, आपको अगर ये लैंग्वेज आती है तो। <laughs> तो चलो अब यहाँ से इस जो Soldering Iron है इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से ये जो है Soldering Iron बाहर की साइड में निकल जाता है और यहाँ से भी हम इसको पूरा निकाल देते हैं। तो बस इस बॉक्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ Soldering Iron है और कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके से ये Soldering Iron कुछ लगती है और यहाँ पे इसके अंदर डिस्प्ले दी गई है और ये 220 वोल्ट 60 वाट, इससे हम टेम्परेचर बढ़ा सकते हैं और ये दूसरा जो स्विच है इससे घटा सकते हैं और यहाँ पे टेम्परेचर दिखाता है। और समझो आपको कभी बिट चेंज करनी है या दूसरी टाइप की बिट लगानी है, और हैंडल भी काफ़ी कंफर्टेबल है यार, ये रबर ग्रिप वाला। तो इस तरीके से इसका जो स्क्रू है इसको आप ढीला करके इस तरीके से निकाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ये जो है ऊपर की साइड में लग जाता है। तो इसको रखते हैं साइड में और ये है इसकी मेन बिट। तो इसको आप सिंपली इस तरीके से लगा सकते हो, मतलब दूसरी जो बीट अगर आपको लगानी है तो, और उसके ऊपर इस तरीके से कस सकते हो, जिससे कि ये काफ़ी इजीली बीट जो है वो रिप्लेस हो जाता है और काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है। तो चलो इसकी वायर की क्वालिटी देख लिया जाए तो यार इसकी वायर की क्वालिटी भी काफ़ी सुपर्ब है, मतलब काफ़ी बढ़िया है। अगर आप लोकल Soldering Iron खरीदते हो तो इतना बढ़िया तो यार वायर की क्वालिटी कभी नहीं मिलती। और ये वायर की क्वालिटी तो अच्छी है ही है ही, और वायर की जो लेंथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो चलो अब इसको मैं 220 वोल्ट के अंदर लगा देता हूँ और देखो यहाँ पर जैसे ही मैंने 220 वोल्ट में लगा दिया तो यहाँ पे साढ़े तीन सौ दिखा रहा है, मतलब ये फिलहाल साढ़े तीन सौ डिग्री सेल्सियस पे स्टार्ट हो चुका है। तो चलो इसका जो मिनिमम टेम्परेचर है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ और जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये मिनिमम जो है दो सौ एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस तक जाता है, मतलब 180 तक आप इसको कम कर सकते हैं। और अब देखते हैं कि फुल कितने तक जाता है। तो इसका जो फुल टेम्परेचर है वो लगभग 500 के ऊपर 520 डिग्री सेल्सियस है, मतलब काफ़ी ज़्यादा हीट है ये यार। तो लेकिन हमको इतना ज़रूरत नहीं पड़ता, हमको हमारी जो सोल्डरिंग की ज़रूरत है उसके मुताबिक हम इसका जो टेम्परेचर है उसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं 345 पे सेट कर देता हूँ और एक काफ़ी इंस्टेंटली हीट हो जाता है, ये इसका बेनिफिट है। तो ये जो 345 है इससे आप नॉर्मल कोई भी सोल्डरिंग कर सकते हो, काफ़ी ईजिली हो जाती है। तो आप कम ज़्यादा तो अपने अकॉर्डिंग जो है कर सकते हो। तो अब इसके साथ सोल्डर वायर लगा के देख-, देखो यार गाइज कितना ज़्यादा हीट हो, ये अभी भी 300 डिग्री के लगभग है, तभी इतना ज़्यादा हीट है। अगर हम 500 के ऊपर करेंगे तो कितना ज़्यादा हीट होगा, तो उतने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको मिनिमम ही रखना है जितना आपकी नीड है। तो ये काफ़ी अच्छे से Soldering Iron वर्क करती है। तो मतलब ये Soldering Iron भी बढ़िया है और Electric screwdriver भी। और ये जो इनकी वेबसाइट है Ara Market, इसके ऊपर आप कोई भी तरीके की जो टूल्स है जैसे रिपेयरिंग के टूल्स हो गए, इनको खरीद सकते हो। और इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप कोई भी चीज़ वहाँ कर जाकर खरीद सकते हो, काफ़ी कम प्राइस के अंदर आपको ये मिल जाएगी। तो एक बार जाकर अगर आपको नहीं भी खरीदना तो बस जाकर जो है चेकआउट जरूर कर लेना लिंक को, और अगर आपको कुछ पसंद आए तो आप खुद ही खरीद लोगे। तो चलो यार गाइज, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।